नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। हमारे शास्त्रों में अमावस्या तिथि का बहुत ज़्यादा महत्व है। ऐसा मानते हैं कि अमावस्या तिथि के दिन अच्छे काम के साथ साथ किसी दूसरे को नुकसान पहुंचाने के भी बहुत सारे टोने टोटके किए जाते हैं। कुछ लोग टोने टोटके करते हैं फायदे के लिए और कुछ लोग दूसरों को नुकसान पहुंचाने के लिए इस दिन बहुत सारे टोने टोटके करते हैं। लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि चैत्र अमावस्या के दिन आप क्या 10 उपाय करें ताकि आपके जो सुख समृद्धि के रास्ते हैं खुल जाए, धन संपत्ति का आगमन आपके जीवन में होना शुरू हो जाए। अमावस्या तिथि का दिन बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। इस दिन अगर आप ये उपाय करते हैं तो निश्चित रूप से आपके जीवन से सारे संघर्ष खत्म होंगे, सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है और धन का आगमन भी बहुत आसानी से होता है। ये उपाय आपको हर अमावस्या तिथि को करना चाहिए। अगर आप इसको करते रहेंगे तो जीवन में कभी भी आपको किसी चीज़ की दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको बताएंगे चैत्र अमावस्या पर करें इनमें से कोई एक उपाय, खुल जाएंगे आपके सुख समृद्धि के रास्ते। लेकिन इसके पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लें तथा बेल बटन को भी दबाएं ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। प्रत्येक माह के कृष्ण पक्ष की आखिरी तिथि अमावस्या और शुक्ल पक्ष की आखिरी तिथि पूर्णिमा कही जाती है। इस बार अमावस्या तिथि शुक्रवार 1 अप्रैल 2022 को मनाई जाएगी। अमावस्या के देवता पितृदेव माने गए हैं। इस दिन तर्पण, श्राद्ध और पिंडदान करने से पितृ प्रसन्न होते हैं और सुख समृद्धि का आशीर्वाद परिवार को प्रदान करते हैं। पूर्वजों और पितरों के आशीर्वाद से जीवन में सभी कष्टों का निवारण होता है। अमावस्या पर कुछ धार्मिक उपाय ऐसे हैं जिनको करने से आपके जीवन में सुख शांति आती है, धन की आमदनी होती है और जीवन में जो भी संघर्ष है सारे संघर्ष भी खत्म होने लगते हैं। बस आपको ये उपाय कर लेनी है। हर अमावस्या तिथि को आप करें, निश्चित रूप से आपके जीवन में कभी भी कोई दिक्कत नहीं होगी। सबसे पहली चीज आपको क्या करना है, धार्मिक मान्यता के अनुसार अमावस्या के दिन पवित्र नदियों में स्नान तथा दान एवं पितरों को भोजन अर्पित करने से पितृगण प्रसन्न होकर सुख समृद्धि और दीर्घायु का आशीर्वाद देते हैं। इसलिए इस दिन अगर आपके आसपास कोई पवित्र नदी है तो वहां स्नान करें, किसी गरीब को या किसी जरूरतमंद को दान भी करें और पितरों के निमित्त अगर आप किसी को भोजन अर्पित करते हैं तो इससे पितृदेव प्रसन्न होकर आपकी सारी समस्याओं का समाधान कर देते हैं। दूसरी चीज है, अमावस्या के दिन तांबे के लोटे में लाल चंदन, गंगा जल और शुद्ध जल मिलाकर ओम घिरनी सूर्याय नमः मंत्र पढ़ते हुए भगवान को अर्घ देने से, भगवान सूर्य को अर्घ देना है। अर्घ देते समय आप दरिद्रता दूर करने की प्रार्थना करें। अगर आप हर अमावस्या को ऐसा करते हैं तो निश्चित रूप से आपके जीवन से दरिद्रता दूर होगी और धन का आगमन बहुत आसानी से होगा। धन के नए नए रास्ते आपको दिखने लगेंगे। तीसरी चीज है, अमावस्या के दिन पीपल के पेड़ पर थोड़ा सा कच्चा दूध, गंगा जल, काले तिल, चीनी के दाने, चावल तथा पुष्प अर्पित करने से भगवान विष्णु की कृपा के साथ साथ पितृदेव भी प्रसन्न होते हैं। ये चीज आपको सुबह के समय में करना है। जितना सुबह आप करेंगे उतना ही अच्छा होगा। हर अमावस्या के दिन आप ये चीज अवश्य करें। आपके जीवन में भगवान विष्णु की कृपा से कभी भी किसी चीज की दिक्कत नहीं होगी। पितरों का आशीर्वाद पाने के लिए अमावस्या के दिन किसी ब्राह्मण को घर बुलाकर आदर पूर्वक भोजन कराएं और दक्षिणा देकर उन्हें विदा करें। इस दिन गाय और कौवे को भोजन अवश्य कराना चाहिए। ऐसा करने से पितृदेव अति प्रसन्न होते हैं और पितृदेव जब प्रसन्न हो जाते हैं तो आपके जीवन का संघर्ष कम हो जाता है। हर क्षेत्र में आपको सफलता प्राप्त होती है। चैत्र अमावस्या के दिन चींटियों को शक्कर मिला हुआ आटा खिलाएं, गाय को हरा चारा खिलाएं। ऐसा करने से आपको कष्टों से मुक्ति मिलेगी। विशेष रूप से गर्मी के मौसम में पशु पक्षियों को अन्न जल देने से विशेष लाभ मिलता है। इन्हें भोजन देने से पितृगण अति संतुष्ट होते हैं और आपको हर काम में सफलता दिलवाते हैं। इसलिए इस दिन आप चींटी को शक्कर मिला हुआ आटा, गाय को हरा चारा अवश्य खिलाएं। जहां भी जैसे भी हो आप इस दिन ये चीज़ अवश्य आपको करना चाहिए। जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, अमावस्या के दिन चूंकि ये पितरों का दिन होता है, इस दिन पितरों के निमित्त असहाय एवं गरीब लोगों को भर पेट भोजन कराएं। जो भी गरीब लोग आपके आसपास हैं उसको भर पेट भोजन करवाइए। ऐसा करने से घर की आर्थिक परेशानी दूर हो जाती है और धन संपत्ति का आगमन भी होता है। ये उपाय आपको छोटा लगता होगा, लेकिन अगर आप ये करना शुरू करेंगे और अपने दिल से, अपनी इच्छा से करेंगे तो निश्चित रूप से आपकी हर आर्थिक परेशानी दूर होती है और धन संपत्ति का आगमन भी आपके जीवन में जरूर होता है। इस दिन अमावस्या के दिन संध्या काल में घर के ईशान कोण में पूजा वाले स्थान पर गाय के घी का दीपक जलाएं। ऐसा करने से आपको सभी सुखों की प्राप्ति होती है। इस दिन अगर आपके पास गाय का घी नहीं है तो तिल के तेल का भी दीपक जला सकते हैं। और अगर आपके घर में पूजा घर नहीं है तो अपने घर के ईशान कोण में आप इस दिन गाय के घी या तिल के तेल का दीपक भी आपको जलाना चाहिए। यह भी ध्यान रखिए कि हर अमावस्या के दिन अपने मेन गेट के सामने आपको सरसों के तेल का भी एक दीपक लगाना चाहिए, ये भी काफी उत्तम होता है। अनेकों परेशानियों से छुटकारा पाने के लिए अमावस्या के दिन सुबह स्नान करने के बाद आटे की गोलियां बनाएं और इसे किसी तालाब या नदी की में जा करके ये आटे की गोलियां आप मछलियों को खिलाएं। ये बहुत ही अचूक उपाय है। मैं बहुत बार बोलता हूं कि अगर आप ये उपाय कर लेते हैं, कम से कम अमावस्या के दिन किसी भी समय में आप ये कर लें, मछलियों को आटे की गोलियां खिलाएं, तो आपके जीवन की हर परेशानी से छुटकारा आपको तत्क्षण मिलता है, तुरंत मिलता है। ये बहुत ही अचूक उपाय है। ये चीज़ आपको हर अमावस्या को करना चाहिए। तो ये चीज़ें अगर आप करते हैं, इनमें से सारे चीज़ कर सकते हैं, या जो चीज़ें आपको अच्छा लगे वो चीज़ आप इस अमावस्या के दिन अवश्य करें। आपके जीवन की हर परेशानी दूर होगी। आप यकीन मानिए आपके जीवन में धन की भी प्राप्ति होगी। लेकिन आपको श्रद्धा और विश्वास होना चाहिए और अपने मन से, दिल से, इच्छा से करें, आपको लाभ निश्चित रूप से होगा। अमावस्या के दिन अगर आप चाहते हैं कि इस उपाय से आपको लाभ की प्राप्ति हो, तो इस दिन भूल कर भी मांस मदिरा का सेवन ना करें। ऐसा करना पितृदोष का कारण बन सकता है, इसलिए इस दिन मांस मदिरा का सेवन ना करें। इस दिन आपको बाल नाखून भी नहीं काटना चाहिए। साथ ही यह भी ध्यान रखें कि इस दिन दाढ़ी भी आपको नहीं बनानी चाहिए। मान्यता अनुसार ऐसा करना बहुत ही ज़्यादा शुभ होता है, इसलिए आप इन चीज़ों से बचें और ये उपाय करें। जीवन में आपको फल की प्राप्ति निश्चित रूप से होती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों सगे संबंधियों के साथ भी शेयर करें, फेसबुक पर फॉलो करें, ताकि आपके दोस्त सगे संबंधी भी इन उपाय को करके अपने जीवन को उत्तम बना सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।